इन दिनों social media पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एक एंकर को देखा जा रहा है। ये कहना गलत नहीं होगा कि देश के हालात दिन पर दिन बिगड़ते नजर आ रहे हैं। कई चैनलों में काम कर चुके यह news anchor मजबूरी में कर रहा है खाना बेचने का काम। इन दिनों social media पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में एक एंकर को देखा जा रहा है। ये कहना गलत नहीं होगा कि देश के हालात दिन पर दिन बिगड़ते नजर आ रहे हैं। कई चैनलों में काम कर चुका यह news anchor मजबूरी में कर रहा है। social media पर कुछ ऐसी तस्वीरें वायरल हो रही हैं जिसमें Afghanistan की दुर्दशा को दिखाया जा रहा है। इसकी हकीकत को वीडियो में देखा जा सकता है। तालिबान की सत्ता में आने के बाद से पूरे Afghanistan को बहुत ज़्यादा आर्थिक और राजनीतिक उथल-पुथल का सामना करना पड़ रहा है। नमस्कार, मैं मयंक भारद्वाज और आप देख रहे हैं नज़र टुडे। लगभग एक साल होने को है, हालांकि Afghanistan की स्थिति में कोई सुधार नहीं हो रहा है। लोग भारी गरीबी का सामना कर रहे हैं। बड़े-बड़े पेशावरों तक को अपनी नौकरी के संकट से जूझना पड़ रहा है। हाल में ही कुछ ऐसी तस्वीर सामने आई है जो कि Afghanistan की हकीकत को दिखाती है। दरअसल जो तस्वीरें social media के माध्यम से सामने आ रही हैं, उसके मुताबिक तालिबान शासित Afghanistan में सड़कों पर अफगान टीवी एंकर खाना बेचते हुए नजर आ रहे हैं। यह तस्वीर social media पर काफ़ी तेजी से वायरल हो रही है। हामिद सरकार के साथ काम कर चुके कबीर हकमल ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से मूसा मोहम्मदी की तस्वीर को साझा किया है। इन तस्वीरों में नजर आने वाला मूसा मोहम्मदी टीवी एंकर हुआ करते थे, लेकिन अब वो अपना पेट पालने के लिए सड़कों पर फूड बेच रहे हैं। कैप्शन में हकमल ने लिखा कि मोहम्मदी कई सालों से मीडिया इंडस्ट्री का हिस्सा थे। हालांकि Afghanistan में इस तरह की गंभीर आर्थिक स्थिति पहली बार देखने को नहीं मिली है। अब अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सड़कों पर खाना बेचना पड़ रहा है। आपको बता दें कि मूसा मोहम्मदी ने कई टीवी चैनलों में एक एंकर और रिपोर्टर के रूप में कई वर्षों तक काम किया है। अब उनके पास अपने परिवार को खिलाने के लिए कोई इनकम नहीं बची। वह अब कुछ पैसे कमाने के लिए फूड बेचते हुए मजबूर हो गए हैं। वायरल तस्वीरों ने राष्ट्रीय रेडियो और टेलीविजन के महानिदेशक अहमदुल्ला वासिक का ध्यान आकर्षित किया है, जिन्होंने ट्वीट किया कि वह अपने विभाग में पूर्व टीवी एंकर को नियुक्त करना चाहते हैं। उनके ट्वीट का जब अनुवाद किया गया तो पता चला कि उन्होंने लिखा, एक निजी टेलीविजन स्टेशन के प्रवक्ता मूसा मोहम्मदी की बेरोजगारी social media पर छाई हुई है। वास्तव में राष्ट्रीय रेडियो और टेलीविजन के निर्देशक के रूप में उन्हें विश्वास दिलाता हूं कि हम उन्हें राष्ट्रीय रेडियो और टेलीविजन के ढांचे के भीतर नियुक्त करेंगे।
हमें सभी अफगानी पेशावरों की ज़रूरत है। बता दें कि जब से तालिबान ने देश पर कब्जा किया है, तब से Afghanistan गंभीर आर्थिक, राजनीतिक और मानवीय संकट का सामना कर रहा है। रिपोर्ट्स के अनुसार पिछले कुछ महीने में कई पत्रकार, विशेषकर महिलाओं ने नौकरी गंवाने के साथ उन्हें कई मीडिया संगठनों पर नकेल कसी है। राइटर्स के अनुसार विश्व बैंक ने कहा कि 2021 के अंतिम चार महीने में Afghanistan की प्रति व्यक्ति आय में एक तिहाई से अधिक की गिरावट आई है। अब देखना ये है कि दिन पे दिन Afghanistan के हालात और कितने खराब होते नजर आएंगे। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें नज़र टुडे।